जय माता दी दोस्तों। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ जवारे विसर्जन कैसे करे जाते हैं। देखिए आपके जवारे कैसे शुभ फल देते हैं यह भी मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए जवारे आपके अगर नौ दिन अच्छे लंबे बड़े हो जाते हैं और बिल्कुल भी पीले नहीं होते हैं, सफ़ेद नहीं होते हैं, तो आपके जवारे अगर हरे रंग के होते हैं तो बहुत ही अच्छा फल देते हैं। इन जो रंग होता है उसका अलग-अलग प्रभाव माना जाता है। देखिए ये आ, जो अष्टमी और नवमी का जो दिन होता है बहुत ही माता रानी का विशेष दिन होता है। नवमी या दशमी के दिन आप जवारे विसर्जन कर सकती हैं। देखिए काफ़ी लोग क्या करते हैं, दशमी के दिन भी करते हैं सुबह सुबह, और काफ़ी लोग नवमी के दिन भी जवारे विसर्जन कर देते हैं शाम की, क्योंकि कभी अष्टमी और नवमी एक दिन भी पड़ जाती है। तो आप अपने कैलेंडर और कहीं पर भी पूछ कर, किसी विद्वान से पूछ कर, पुरोहित से पूछ कर आप नवमी के दिन या दसवीं के दिन सुबह आप जवारे विसर्जन कर सकती हैं। तो देखिए इस तरह से जवारे मेरे बहुत ही अच्छे हुए हैं। अब मैं ये दशमी के दिन सुबह विसर्जन करने जा रही हूँ। तो विसर्जन करने से पहले क्या करना होता है, यहाँ से माता रानी का नाम लेके सबसे पहले आप पूजा कर लीजिएगा। सुबह माता रानी की पूजा करके भोग प्रसाद लगा के जब आपको विसर्जन करना है इस तरह से जवारे तोड़ लीजिएगा। थोड़े से जवारे तोड़कर आपको माता रानी को चढ़ा देना है और थोड़े से जवारे आपको माता रानी के पास रखकर अपनी मनोकामना बोलकर इस तरह से चढ़ा देना है। थोड़े से जवारे आप अपनी तिजोरी में रख लीजिएगा, धन वृद्धि के लिए बहुत ही अच्छा होता है, माता रानी का प्रसाद है। और थोड़े से जवारे आप अपने आ, सभी लोगों को प्रसाद के रूप में बांट दीजिएगा। थोड़े थोड़ा प्रसाद के रूप में आप ज़रूर खाइएगा। और चाहे तो आप इन जवारों का आ, ऊपर से जवारे कट कर लीजिए, उसका जूस बनाकर भी आप सभी लोग प्रसाद के रूप में ले सकते हैं। अब देखिए विसर्जन के दिन क्या-क्या चीज़ें करनी होती हैं। तो जो कलश स्थापना की थी तो उस तरह से हमने सुबह की पूजा कर ली है। अभी जो नारियल है इसको खोल लेंगे, जो चुनरी वगैरह है इसको हटा देंगे। तो नारियल को सबसे पहले मैं साइड में रख लेती हूँ, सभी चीज़ों को साइड में रख लेना है। तो देखिए जो प्लेट है उसको हटा लूँगी, जो पान के पत्ते हैं वो भी मैं विसर्जन करने जाऊँगी। तो आपके पास कुआँ, बावड़ी जो भी हो, नदी हो, वहाँ पर आप जिसमें पानी अच्छा हो, बहता हुआ पानी हो, कुएँ गहरा हो, तो उसमें आप विसर्जन कीजिएगा। अब देखिए कलश में जो हल्दी की गांठ थी नौ दिन तक मैंने डाली थी, कितनी बड़ी हो गई है। इसमें जो भी सुपारी और कलश जो भी है, चांदी का सिक्का, इन सभी को आप रख लें। तो चांदी के सिक्कों को हम रख लेंगे तिजोरी में, और जो सुपारी है और जो हल्दी की गांठ है इसको हम एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। देखिए पूजा सामग्री जैसे हल्दी, कुमकुम, अक्षत जो बचे हुए हैं, इस जल का क्या करना है वह भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। तो आपको साइड में रख लेना है। जो फल है वो आप प्रसाद के रूप में बांट सकते हैं अपने परिवारजनों में। और इस तरह से मैं जो भी सामग्री है सब जगह इकट्ठा कर लूँगी। जो पुस्तक है उसको यथास्थान पर रख दीजिएगा। अगर आपका अखंड दीपक जल रहा है तो उसको आप उसी जगह जलने दीजिएगा, चाहे तो आप अपने मंदिर में रख सकते हैं, उसमें ऊपर से और ऑयल आपको नहीं डालना है। अब देखिए जो अक्षत है, पीले अक्षत का क्या करना है, आप चाहे तो विसर्जन भी कर सकते हैं, नहीं तो आप जो ये पीले अक्षत रखे हुए हैं इनको आपको अपने अक्षत में मिला देने हैं। बहुत ही अच्छा होता है और थोड़ी सी अक्षत आपको तिजोरी में रख लेने हैं। अब जो हल्दी की गांठ, सुपारी और पान ये सब थे, इन सभी को मैं एक जगह इकट्ठा कर लूँगी। सभी चीज़ों को जैसे कि जनेऊ, फूल, माला जितने भी हैं इन सब चीज़ों को मैं अलग रख लूँगी और जो माता की मूर्ति है मंदिर में मैं यथास्थान पे रख दूँगी। तो इस तरह से आपको सारी सामग्री आपको नौमी या दशमी के दिन इस तरह से उठा लेनी है। देखिए इस तरह से ये चावल हैं, हम सभी इन चावलों को इकट्ठा करके एक जगह स्थापित कर देते हैं। दीपक मैंने उठा दिया, इसको मैं मंदिर में रख दूंगी क्योंकि ये दसवीं दिन है, नौमी हो गई है तो दसवीं के दिन दशहरा का दिन है। तो इस तरह से मैं सभी चीज़ों को साइड में हटा दूंगी। माता की जो फूल माला है आप इनको भी हटा सकते हैं, आप चाहे तो पहना रहने दें और मंदिर में आप अच्छे से फ़ोटो को लगा दे दो। जो चूड़ियाँ हैं उनको भी मैं निकाल देती हूँ। तो इस तरह से मैं सभी चीज़ों को निकाल के जो चुनरी वगैरह है इस तरह से आप इनको फिर से अच्छे से धोकर और नेक्स्ट बार के लिए आप यूज कर सकते हैं माता रानी के लिए। तो इस तरह से मैं धोकर अच्छे से माता रानी के लिए रख दूंगी। तो इस तरह से बाकी चीज़ें हैं, फ़ोटो को आपको क्या करना है, पोंछ कर आपको अच्छे से रख देना है। फूल माला जितनी भी हैं सब इकट्ठा मैं करके एक जगह चीज़ों को इकट्ठा कर लूँगी। और जो ज्वारे हैं इनको मैं थोड़ा सा प्रसाद के रूप में सभी लोग ग्रहण कर लेंगे, थोड़ा सा मैं तिजोरी में रख लूँगी। तो फ़ोटो को आपको इस तरह से पोंछ देना है, साफ स्वच्छ करके ही माता रानी की मूर्ति या फ़ोटो को आपको दूसरी जगह रखना है। जो कपड़े में जो भी चीज़ें हैं, फूल और जो पत्तियां हैं, इन सभी को मैं इकट्ठा कर लूँगी। जो कपड़ा है इनको आपको धोकर अच्छे से रख लेना है। और जितने भी अक्षर चढ़ाए हुए, जो भी जितनी भी सारी सामग्री आपको इकट्ठी कर लेनी है। चौकी के है, चौकी के नीचे मैंने अष्टदल कमल अक्षत से बनाया हुआ था, अक्षत से नहीं दोस्तों, मैंने आटे से बनाया हुआ था। तो आटे में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर मैंने बनाया हुआ था, तो उसको भी मैं इकट्ठा करके एक पॉलीथिन में इकट्ठा कर दूंगी। अब देखिए पॉलीथिन में जो आप इकट्ठा कर रहे हैं तो पॉलीथिन को आप लेकर नदी या कुएं में नहीं डालना है, आपको इस बात का आप ध्यान रखिए। जो सामग्री है उसको डाल दीजिए, लेकिन पॉलीथिन को वापस लेके आइएगा। पॉलीथिन से गंदगी बिल्कुल भी नदी में मत कीजिएगा। इस तरह से जो चूड़ियाँ हैं, चूड़ियाँ आप सुहाग की आप पहन सकते हैं या फिर आप किसी को दे सकते हैं, सास को दे सकते हैं, ननद को दे सकते हैं, सहेलियों को दो दो चूड़ियाँ आप दे सकते हैं, दो चूड़ियाँ आप पहन लीजिएगा।
तो इस तरह से सभी चीज़ों को ले जाकर हम मंदिर में या फिर आप मंदिर में भी ज्वारों को रख सकते हैं। काफ़ी लोगों के पास कुएँ और जो नदी है बहुत दूर होती है तो काफ़ी लोग मंदिर में जो माता रानी का मंदिर होता है, कोई भी मंदिर हो आपके आसपास माता रानी का, वहाँ पे जाके आप उनको जवारे थोड़े से चढ़ा दीजिए मंदिर में और वहीं पर आपको रख देने हैं। तो इस तरह से आप रख सकते हैं वहाँ पर भी। और या फिर आप इस तरह से जो मैंने बास्केट बनाई है और जो भी सामग्री है जितनी भी मैंने इकट्ठी की है, इन सभी को ले जाकर मैं आप कुएँ में या फिर नदी में विसर्जन करने जाऊंगी। तो वहाँ पे आपको जो टोकरी है, मैंने बास्केट में ज्वारे बिठाए हैं, तो बास्केट को वापस नहीं लाना है, बास्केट के साथ में ही आपको विसर्जन कर देना है। अगर आपने किसी मिट्टी के बर्तन में जवारे बिछाए हैं तो मिट्टी के बर्तन के साथ में ही आपको वहाँ पे विसर्जन कर देना है। इस बात का ध्यान रखें, सभी चीज़ों को आपको नदी में डाल देना है, पन्नी वगैरह ना डालें। तो इस तरह से माता रानी की संपूर्ण जो विसर्जन है हो जाता है दोस्तों। और जो कलश का जल है दोस्तों, आप न अपने गमले और क्यारी वगैरह में डाल सकते हैं। थोड़ा सा जल आप पूरे घर में छिड़क दीजिएगा फूल से, माँ का नाम उच्चारण के साथ में मंत्रों का उच्चारण करते हुए पूरे घर में, पूरे कोने में, छत पर, टेरेस में, पीछे आगे सभी जगह आप जल को छिड़क दीजिएगा। थोड़ा सा जल आप रख सकते हैं किसी डब्बे में भर के। आप जब भी आपके घर में नेगेटिविटी हो, कुछ भी हो, हफ्ते भर में आप जल छिड़क सकते हैं। तो इस तरह से आप थोड़ा सा जल ग्रहण भी कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा प्रसाद के रूप में। तो इस तरह से हमारा जो विसर्जन है, माता रानी का विसर्जन है, और जो जो आपने मिट्टी की मूर्ति अगर बिठाई है तो उसका भी आप विसर्जन नदी वगैरह में कर सकते हैं। और इस तरह से आप जवारे और जो मूर्ति है और माता रानी का विसर्जन मैंने बताया आपको किस तरह से करना चाहिए। तो दोस्तों जितनी भी चीज़ें हैं आपने नौ दिन इकट्ठी की हुई हैं, फूल माला वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सब आपको नदी में विसर्जन कर देना है। तो दोस्तों इसी वीडियो के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी वीडियो के साथ आपसे विदा लेती हूँ। जय माता दी।